तो आज की इस वीडिव पर मैं आपको बता रहे वाले हो कि अगर आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को पर्मनेंटली डिलीट करना चाहते हैं या आपने कोई अधर अगान बनाया हुआ था जिसको आप डिलीट नहीं कर पा रहे हो अगर आप उसे पर्मनेंटली कैसे इसके बाद हमें चलना होका या नीचे इपने profile लोगो पे & then आपको यहां HP टॉप पर टॉप फी लाइंग शे entertaining system गुंदा स्बिकרגर अँप हेल्ब साथ इसे होगी इसेज़ करना होगा नहीं हो रहा है इपना इंस्टाग्राम अकाउंट डिलीट करनेगा तो आपको ओप्षिन कहां शो होगा आपको इस पेज़ पे त्री लाइंस का ओप्षिन शो हो जाएगा टॉप पे सर्च पार पर बगल में आपको सिंप्ली से इस पे क्लिक कर देना है और इसके बाद आपको यहां पर मिलेगा एप्षिन से केंड डिलीट यार इंस्टाग्राम अकाउंट इस पे क्लिक करना होगा तर आप जैसी इस पे क्लिक करेंगे आपको निचे स्क्रोल डाउन करना होगा scroll down करने के बाद आपको यहाँ दो option फिर से मिलेंगे instagram.com from a mobile browser और computer या फिर second option है instagram app और आईफोन यूजर है तर आपको second वाले option पे click करना अगर आप android यूजर है तो आपको यहाँ first option पे click करना होगा तर आपको यहाँ click करने के बाद यहाँ first पे आपको show जाएगा आपकी user name show हो जाएगी जिसे यहाँ पे आपको इस option पे click करके यहाँ पर अपना reason select कर लेना तो अपना account delete करना चाहते हैं तो यहाँ कर लेते हुआ something else पे click and then आपको यहाँ डालना होगा अपना password अगर आप अपना password भूल चुके हैं तो forget password पे click करके आपको एक OTP मिलेगा अपने number पे तो वह आप OTP से अपना password again reset कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पे अपना password डाल देना तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने अपना password यहाँ पे enter कर दिया है इसके बाद आपको यहाँ नीचे option मिलेगा delete और आपका username आपको show हो जागा तो आपको simply से इस option पे click करना है इसके बाद क्या होगा गाईज अगर आप ने जिस दिन यह किया है आपकी ठीक एक महिने बाद उसे दिन पे आपका account डिलेट हो जाए अगर आप इस पे click करेंगे delete पे दन्यार आपके पास पूछा जाएगा कि are you sure you want to delete तो यहाँ पे हम मुक्के का option पे click कर जाते है यहाँ से मेरा account अपने आप logout हो जाएगा तो जैसे कि आपको show हो रहा हो तो मेरा account logout easily हो चुका है आप अपने account को permanently delete easily कर सकते हैं आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही वीडियो helpful लगे हो तो please वीडियो को like and channel को subscribe करना ना भूले and thanks for watching